समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने कहा है कि यूपी की खराब कानून व्यवस्था को देखकर कोई भी निवेशक यहां आने से पहले सौ बार सोचेगा। भाजपा जाति धर्म के आधार पर अपराधियों में भी भेदभाव करती है, इसलिए सत्ता संरक्षित असामाजिक तत्व प्रदेश के वातावरण को बिगाड़ते रहते हैं। अखिलेश ने गुरुवार को जारी बयान में कहा कि लखनऊ में वैश्विक निवेशक सम्मेलन के मौके पर मुख्यमंत्री ने कानून व्यवस्था पर खूब लंबे चौड़े दावे किए हैं, लेकिन जो हालात है उसमें कोई भी निवेशक आने से पहले सोचेगा। भाजपा सरकार की कथनी और करनी में जमीन आसमान का अंतर है। प्रदेश के विकास में उसकी कोई रुचि नहीं है। शांति व्यवस्था में भारी गिरावट के चलते अब लोग इतना ज्यादा त्रस्त है कि वे जल्दी से जल्दी भाजपा सरकार से निजात पाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरह से चौपट है। रोज ही यहाँ आपराधिक घटनाएं घट रही हैं, परंतु सरकार और शासन प्रशासन गहरी नींद में सोया हुआ है। मुख्यमंत्री जगह जगह बताते हैं कि उत्तर प्रदेश में उनके शासन में रामराज्य आ गया है, लेकिन सच्चाई तो यह है कि सामान्य महिला की बात तो छोड़िए, प्रशासनिक अफसरों के परिजन तक सुरक्षित नहीं है। ऐसे में आम जनता की सुरक्षा कैसे की जा सकती है? उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि जिस अमानवीयता के साथ कानपुर देहात के मंडौली गांव में मां बेटी को जलाकर मारा गया, उससे उत्तर प्रदेश शर्मसार है। पीड़ित परिवार से संवेदना जताने तक नहीं दिया जा रहा है। समाजवादी पार्टी के प्रतिनिधि मंडल को रास्ते में ही रोककर लोकतंत्र को शर्मसार किया गया। समाजवादी पार्टी पीड़ित परिवार के साथ है। भाजपा सरकार ने इस कृत्य से यह भी जता दिया है कि वह कितनी संवेदनहीन सरकार है।